मैंने अपने node tree structure में कुछ चेंजेस किए हैं जो मैं आपके साथ आज शेयर करता हूँ। अगर आप प्रीवियस नोड स्ट्रक्चर को देखेंगे तो exposure एंड contrast के लिए सेपरेट नोड्स होते थे। मैंने यहाँ पे उन दोनों नोड्स का काम एक में करना शुरू कर दिया। तो ये सबसे पहला चेंज है। ये मैंने क्यों किया? क्योंकि जब मैं ग्रेड शुरू करता हूँ तो स्टार्टिंग में मुझे कई बार exposure एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती। मैं कई बार contrast एडजस्ट करना चाहता हूँ और मुझे बार बार फर्स्ट या सेकेंड नोड में स्विच करना पड़ता है। तो मैंने इन दोनों प्राइमरी करेक्शंस का वर्क एक में करना शुरू कर दिया। ये पहला चेंज था। अब दूसरे चेंज के बारे में बात करते हैं। जब ओवरऑल मैं exposure एंड contrast को एडजस्ट करता हूँ, मेरी सैचुरेशन भी इमेज की इफेक्ट होती है। तो मैं आपको आ, दिखाता हूँ कैसे ये चीज़ें वर्क करती हैं। तो पहले मैं contrast एंड पिवट को एडजस्ट कर लेता हूँ इमेज के अकॉर्डिंगली। फिर आपको वेक्टर स्कोप में मैं दिखाता हूँ एंड गेन को भी एडजस्ट कर लेते हैं। ये मैंने करेक्शंस को ऑफ किया है एंड ये मैं ऑन कर रहा हूँ। एंड अगर आप नोटिस कर रहे हैं तो ये आपकी इमेज की सैचुरेशन भी इंक्रीज हो रही है। तो इमेज के exposure एंड contrast को एडजस्ट करने से पहले नोड के अंदर एक छोटा सा चेंज मैं और करता हूँ। हम नोड के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, कंपोजिट मोड में जाएंगे और यहाँ पे चूज करेंगे ल्यूमिनोसिटी। अब आप सेम वे से इमेज के contrast एंड exposure को एडजस्ट कर लीजिए। मैं contrast को एडजस्ट कर रहा हूँ and adjusting the pivot and then gain adjust करते हैं। If you notice that बहुत बड़ा चेंज नहीं हुआ है, इवन कि कुछ भी चेंज नहीं हुआ है सैचुरेशन के अंदर। जो इफेक्ट हुई है वो ओवरऑल हमारे exposure एंड contrast यानी कि ओवरऑल टोनल रेंज के ऊपर एडजस्टमेंट्स हुई हैं विदाउट इफेक्टिंग द कलर्स. तो ये एक छोटा सा चेंज है जो मैं अपनी प्रोफेशनल प्रैक्टिस के अंदर कर रहा हूँ। And for the image colourfulness, saturation increase करने की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे मैं सैचुरेशन नॉब का यूज़ नहीं करता हूँ, ये आप सबको क्लियर होगा। या तो मैं DCTLs का यूज़ करता हूँ या फिर मैं अदर ट्रीटमेंट से इमेज की ओवरऑल सैचुरेशन को इंक्रीज करता हूँ, क्योंकि आपको पता है कि जब हम यहाँ से सैचुरेशन इंक्रीज करते हैं वर्सेस हम आ, दूसरे टेक्निक से सैचुरेशन इंक्रीज करते हैं, वो कलर ज़्यादा डीपर होते हैं, कलर ज़्यादा रिचर होते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैंने वो भी टेक्निक्स आपके साथ शेयर की हुई, बट एक बहुत अच्छी टेक्निक जो आज भी मैं यूज़ करता हूँ वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सैचुरेशन नोड के ऊपर हम राइट क्लिक करते हैं, कलर स्पेस, और यहाँ पे हम चूज करते हैं HSV, hue, saturation and value, यानी कि इसमें तीन चैनल्स हैं। हमें सैचुरेशन चैनल को एडजस्ट करना है तो हम चैनल वन और थ्री ऑफ कर देते हैं। Channel one is for hue, channel two is for saturation and three is for value. Brightness आप बोल सकते हैं इसे, या ल्यूमिनेंस बोल सकते हैं। सो चैनल वन एंड थ्री हम इसको बंद कर देते हैं। अब मैं गेन के थ्रू जैसे ही इसको इंक्रीज करना शुरू करूंगा, इमेज की ओवरऑल सैचुरेशन जो है इंक्रीज हो रही है और जो कलर्स हैं वो डीपर होते जा रहे हैं।
सी दैट. एंड ये कुछ चेंजेस थे जो मैंने अपने node tree structure के अंदर किए हैं। आप इस node tree structure को अपने पावर ग्रेड में सेव करके रख सकते हैं सो दैट आपको बार बार ये सारी चीज़ें ना करनी पड़े। आप कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करो, आप सेम node tree structure अप्लाई करो और अपना काम करना शुरू कर सकते हो। अगर आप इस टाइप के कंटेंट में इंटरेस्टेड हैं तो हमें Instagram पे फॉलो कर लीजिए और यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इस तरीके के टेक्निक्स एंड वर्कफ्लो आपके साथ हमेशा शेयर करते रहते हैं।